रहीम। आज हम 8253 टाइमर चिप Interfacing के बारे में सीखेंगे। हम Proteus 8 प्रोफेशनल टूल इस्तेमाल कर रहे हैं और हम इसके कंपोनेंट मोड पे जाते हैं। यहाँ से हम पिक के बटन पे क्लिक करते हैं। यहाँ सर्च करें 8253। ये Programmable Timer counter, इसको चूज़ करें, ओके का बटन प्रेस करें। यहाँ से ये हमारे कंपोनेंट, कंपोनेंट्स के अंदर अवेलेबल है। आप इस पे लेफ़्ट क्लिक करें, ये जो प्ले एरिया है यहाँ पे आप एक लेफ़्ट क्लिक करें तो आप देख सकते हैं अभी ये हमारे माउस के साथ ये ड्रैग हो रहा है। आपको जहाँ इसको पेस्ट करना है उस जगह पे इसको पेस्ट कर लें। तो ये बेसिकली हमारे पास 8253 चिप अवेलेबल है। ये कैसे चलती है इसको अभी सीखते हैं, लेकिन आप सबसे पहले जनरेटर मोड पे जाएं। यहाँ से ये डी क्लॉक इसको चूज़ करें, क्लिक करें और इसको यहाँ पे एक लेफ्ट क्लिक और एक और लेफ्ट क्लिक, तो ये पेस्ट हो जाएगा। इसी तरह से कंपोनेंट मोड में जाएं, पिक पे जाएं, यहाँ पे एलईडी ब्लू कलर की आप यूज़ कर सकते हैं, इसको चूज़ कर लें, ओके करें। यहाँ पे लेके आओ, एक लेफ्ट क्लिक और एक और लेफ्ट क्लिक, तो ये यहाँ पे पेस्ट हो जाएगी। टर्मिनल मोड्स में जाएं, यहाँ से आप ग्राउंड के ऊपर एक क्लिक करें, ये प्ले एरिया में आके एक क्लिक करें और उसके बाद फिर एक और क्लिक करें तो ये यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। यहाँ से हम इसका कनेक्शन एलईडी की एक, एक टर्मिनल को इस clock pulse के साथ कनेक्ट करते हैं और दूसरे को बैटरी के ग्राउंड के साथ। तो ये बेसिकली ये, ये clock pulse क्या चीज़ है? ये clock pulse अगर मैं इसको लेफ्ट क्लिक करके इसकी एडिट प्रॉपर्टीज में जाऊं और यहाँ पे अगर इस क्लॉक की फ्रीक्वेंसी 2 हर्ट्ज सेट कर दूं तो इसका मतलब ये है कि ये एक सेकंड के अंदर दो दफा करंट, करंट जीरो से, यानी दो साइकिल्स हैं इसके, दो साइकिल इसका, यानी इसकी फ्रीक्वेंसी 2 हर्ट्ज है, मतलब ये एक सेकंड के अंदर दो साइकिल्स कंप्लीट कर रहा है। वो साइकिल क्या है कि करंट 0 से 1 और दोबारा 0 होगा और फिर 0 से 1 और दोबारा 0 होगा, यानी दो दफा करंट के सिग्नल्स जनरेट करेगा 1, यानी 5 वोल्ट के दो दफा करंट के सिग्नल जनरेट करेगा और ये एलईडी चलेगी। हम इसके ऊपर इसको प्ले करके देखते हैं तो आप देख सकते हो ये एक सेकंड, अभी इसकी फ्रीक्वेंसी 2 हर्ट्ज है, तो ये एलईडी दो दफा एक सेकंड में दो दफा ब्लिंक कर रही है। मैं इसको स्टॉप करके वापस जाता हूं और इसकी एडिट प्रॉपर्टीज में यहाँ पे इसकी फ्रीक्वेंसी 10 हर्ट्ज सेट करता हूँ। दोबारा इसको प्ले करें तो आप देख सकते हो कि ये एक सेकंड में देखो 10 टाइम्स ब्लिंक कर रहा है। एक से, इसकी फ्रीक्वेंसी 10 हर्ट्ज है, इसका मतलब क्या है कि ये एक सेकंड में 10 दफा करंट के सिग्नल्स जनरेट कर रहा है। ठीक है, 10 दफा करंट को 0 से 1, 0 से 1, 0 से 1 कर रहा है।
अब हम अगर इसकी फ्रीक्वेंसी को 100 हेक्स अगर इसकी फ्रीक्वेंसी को अगर मैं सेट कर देता हूँ तो आप देखेंगे कि ये एलईडी एक इसकी फ्रीक्वेंसी 100 हेक्स है और इसका मतलब ये है कि एक सेकंड के अंदर 100 दफा करंट के सिग्नल्स एलईडी को जा रहे हैं। अब ये ब्लिंक नहीं कर रही, ब्लिंक इसलिए करती नजर नहीं आ रही क्योंकि चूंकि ये फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा है तो वो जो लाइट के ऑफ होने का इफेक्ट है वो हमारी आंखों को नजर नहीं आ पा रहा। लेकिन यहाँ पे सवाल ये है कि ये तो ठीक है, ये हमारे पास clock pulse है, तो ये काम क्या करता है, ये चिप क्या काम करती है, ये 8253 जो चिप है ये क्या काम करती है। तो बेसिकली अगर हम मिसाल के तौर पे अगर हम कंसीडर कर लें, अगर हम कंसीडर करें कि ये मेरे पास फ्रीक्वेंसी है, ये मेरे पास कंप्यूटर की फ्रीक्वेंसी है, ये 100 हेक्स है, 100 हर्ट्ज है, तो इस 100 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी अगर हम कंप्यूटर में इस्तेमाल करते हैं तो ये, ये एक, एक हार्डवेयर है जो हमेशा 100 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगा। लेकिन कुछ कंपोनेंट ऐसे भी हो सकते हैं जिसको 10 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी चाहिए, जिसको 2 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी चाहिए, या जिसको मे बी हंड्रेड हंड्रेड हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी नहीं चाहिए, 50 हर्ट्ज की चाहिए। तो हम क्या करते हैं, इस, इस कंप्यूटर की जो clock pulse है, ये जो फ्रीक्वेंसी है इसकी, इसको हम डिवाइड करना चाहते हैं। हम कुछ ऐसा काम करें कि इसकी फ्रीक्वेंसी 100 से 2 हर्ट्ज हो जाए, 100 से 50 हर्ट्ज हो जाए। तो ये काम करने के लिए, यानी इस कंप्यूटर की फ्रीक्वेंसी को डिवाइड करने के लिए हम ये काउंटर या टाइमर चिप इस्तेमाल करते हैं। तो बेसिकली अगर ये 100 हर्ट्ज है तो 100 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी अगर इसको हम 10 से डिवाइड करें तो हमारे पास आंसर आएगा 10, तो हमारे पास 10 हर्ट्ज जनरेट हो जाएगी। तो ये डिवाइड करने के लिए हमारे पास 8253 चिप अवेलेबल है। अगर आप बाजार से एक चिप खरीद के लेके आओ तो आपको ये 3 काउंटर मिलेंगे। ये काउंटर 0 है, ये काउंटर 1 है, ये काउंटर 2 है। काउंटर 0 के पास 2 इनपुट पिन्स हैं और एक आउटपुट पिन है। मतलब ये क्लॉक 0 पिन जो है इसके ऊपर कंप्यूटर की क्लॉक, कंप्यूटर की जो, कंप्यूटर की जो क्लॉक है, जो, जो कि जैसे जो हमारे केस में जैसे ये जो कंप्यूटर की clock pulse, जो कंप्यूटर की जो clock pulse जनरेट कर रहा है वो इसके साथ कनेक्ट होगी बेसिकली। तो ये 100 हर्ट्ज इनपुट के तौर पे इस काउंटर 0 में जा रहा है और ये जो 1 है यहां से हमारी आउटपुट बाहर आएगी, यानी हम 100 हर्ट्ज, 100 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी जो है वो हम इसके, इस काउंटर 0 की इनपुट है और वहां से आउट, आउट से हम एक नई फ्रीक्वेंसी जो जनरेट करेंगे उसको हम आउट करवाएंगे। ये हमारी आउट होके हमारी एलईडी में जाएगी। तो हम, हमारा, हमारा टारगेट ये है कि हम काउंटर 0 को, हम काउंटर 0 को 50 से डिवाइड करें, यानी 100 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है, काउंटर 0 को 50 हर्ट्ज से डिवाइड करें तो आउटपुट में हमारे पास 2 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी जनरेट हो जाएगी।
हमारे पास ये gate, gate zero, gate zero basically इस का, इस पे हम गेट जीरो के ऊपर हमेशा हमें वन सिग्नल देना पड़ेगा, यानी इसको बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। ये गेट जीरो के ऊपर वन बेसिकली काउंटर जीरो को एनेबल करने के लिए इस्तेमाल होता है। इसी तरह से अगर आप देखो तो ये हमारे पास ये डी जीरो से लेके डी सेवन तक सिग्नल पिन्स हैं, यानी इसके जरिए हम काउंटर जीरो के ऊपर या काउंटर वन के ऊपर या काउंटर टू के ऊपर कोई वैल्यू दे सकते हैं। ना सिर्फ काउंटर्स के ऊपर बल्कि इस, इस पूरी चिप के अंदर एक कंट्रोल, कंट्रोल वर्ड भी अवेलेबल है, ठीक है। कंट्रोल वर्ड क्या होता है, जिसकी मदद से, जिसकी मदद, जिसकी वजह से हम इसको प्रोग्रामेबल कह रहे हैं ना, यानी हमने जो कुछ सेटिंग्स हैं वो हम कंट्रोल वर्ड के ऊपर भेजेंगे और ये, ये जीरो वन या टू जो काउंटर है ये अपने आप को उस लिहाज से प्रोग्राम कर लेंगे, ठीक है। तो इस, इस चिप के अंदर, इस चिप के अंदर बेसिकली हमारे पास चार चीजें हैं। काउंटर जीरो, अगर हम ए जीरो और ए वन जो कि एड्रेस पिन है, अगर हम इस पे जीरो जीरो देंगे तो इसका मतलब काउंटर जीरो की बात कर रहे हैं। अगर, अगर हम इसके ऊपर, अ, वन जीरो देंगे तो इसका मतलब हम काउंटर वन की बात कर रहे हैं। फिर अगर हम जीरो वन देंगे यानी टू, तो यानी जीरो देंगे तो काउंटर जीरो, वन देंगे तो काउंटर वन, टू देंगे इसके ऊपर टू देंगे तो काउंटर टू की बात कर रहे हैं। और अगर हम इन दोनों पिन्स के ऊपर one one signal, one one signal का मतलब है हम बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करते हैं, जीरो का मतलब है कि हम बैटरी के नेगेटिव के साथ कनेक्ट करते हैं। तो अगर हम यहाँ पे वन वन सिग्नल देते हैं तो इसका मतलब यहाँ पे जो सिग्नल है या जहां यहाँ पे जो हम कोई डेटा सेंड कर रहे हैं वो किसके लिए है, वो बेसिकली कंट्रोल वर्ड के ऊपर पहुंचाना है, सेटिंग्स हैं बेसिकली। इसी तरह से अगर आपके पास रीड राइट है, रीड अगर आप अपने यहाँ पे पड़ा हुआ डेटा किसी काउंटर के ऊपर राइट करना है तो आपको ये बेसिकली इन्वर्ट है, उल्टा चलता है, यानी रीडिंग करनी है, राइटिंग करनी है तो राइट वाली पिन को जीरो करेंगे और रीड वाली पिन को वन करेंगे। और चिप सिलेक्शन, ये चिप सिलेक्शन ये भी एक्टिव लो, लो सिग्नल यानी जीरो के ऊपर एक्टिव होती है। तो मैं आपको इसको करके दिखाता हूं, समझाता हूं, तो फिर आपको बात समझ आती है। आप कंपोनेंट मोड में जाएं, यहां से पिक पे जाएं, लॉजिक स्टेट, ये लॉजिक स्टेट को अगर आप सर्च करें तो ये एक ऐसा बटन है, ये एक ऐसा बटन है कि जिसकी मदद से, यानी ऐसा बटन है अगर इसको क्लिक करेंगे तो जीरो हो जाएगा, वन, फिर क्लिक करेंगे तो वन हो जाएगा, मतलब ये सिग्नल है। यानी अगर ये वाली डिवाइस किसी पिन के साथ कनेक्टेड होती है तो उस पिन को हम जीरो या वन सिग्नल भेज सकते हैं। तो ये इस तरह के हम यहाँ पे आठ यूज कर लेते हैं, दो तीन चार पाँच छः ये 8, 1 2 3 4 और 4 8। फिर हम रीड और राइट के लिए 2 इस्तेमाल करते हैं। फिर हमारे पास एड्रेस पिन्स हैं, उसके लिए हम 2 इस्तेमाल करते हैं, और एक फाइनली हमारे पास चिप सिलेक्शन के लिए। चिप सिलेक्शन के साथ इसको अटैच कर दें। ये यहाँ से हम इसको ए ज़ीरो और ए वन चिप के साथ हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं। इसको इसी तरह से अगर आप ऊपर से आएँ तो ये डी ज़ीरो पिन, ये D one, D two connect करने के लिए जैसे ही ग्रीन होता है, ग्रीन, ग्रीन होना है, और उसके बाद जब दोबारा ग्रीन जिस जगह पे कनेक्ट करना चाहते हैं, देखें मैं पेंसिल लेके आया ग्रीन, जहां पे आप वापस कनेक्ट करना चाहते हैं वो जब ग्रीन हो जाएगा दोबारा लेफ्ट क्लिक करें तो वायर कनेक्ट हो जाती है। इसको भी कुछ ऊपर मूव कर देते हैं, यहाँ पे इसको भी कोई वाली वायर को ज़रा ड्रैग करके ऊपर ले आते हैं, यहाँ पे ले आते हैं, और ये डी सेवन को हमें इसके साथ कनेक्ट कर देते हैं। और लास्ट टू वायर्स हैं हमारे पास, रीड सिग्नल और एक, एक हमारे पास है इस तरह से, ये रीड सिग्नल और ये हमारे पास है राइट सिग्नल। तो यहाँ तक हमने, हमें बात हमारी यहाँ तक हमें समझ आ चुकी है। अब बेसिकली, अ, एक और हम लॉजिक स्टेट की हमें ज़रूरत है, यहाँ पे लेके आते हैं। ये लॉजिक इसकी, इसको बेसिकली गेट, ये गेट ज़ीरो जो है इसको वन करना है, यानी अगर आप काउंटर ज़ीरो को इस्तेमाल करना चाहते हैं ना तो इसको फाइव वोल्ट इनपुट देनी है गेट ज़ीरो के ऊपर, जो कि इस काउंटर को एनेबल करेगी। और हमारा टारगेट क्या है कि यहाँ से आने वाली हंड्रेड हेक्स की फ्रीक्वेंसी, 100 हर्ट्ज की सॉरी फ्रीक्वेंसी, उसको हमने, अ, फिफ्टी से डिवाइड करना है, फिफ्टी से डिवाइड करना है और डिवाइड करने के बाद वो उसकी आउटपुट क्या आएगी, टू हर्ट्ज, ठीक है। और कर्सर हमारा जो, ये हमारा जो बल्ब है वो टू टाइम्स ब्लिंक करेगा एक सेकंड में। अब ये काम तो समझ आ गई, हमने सर्किट डिजाइन कर लिया, लेकिन अभी इसकी अंडरस्टैंडिंग होना बहुत जरूरी है। आपने इस पिन को, इस पिन को अभी वन रखना है। वन इसलिए कि ये वन जाएगा और चूंकि सी एस के ऊपर बार है तो इसके अंदर नॉट गेट लगा हुआ है, चिप सिलेक्शन, यानी वन को जीरो कर देगी। बेसिकली ये इस वन का मतलब है कि यहाँ पे पड़ी हुई इंफॉर्मेशन अभी इस काउंटर के अंदर ना जाए, यानी ये चिप अभी डिसेबल है, तो यानी सिलेक्ट नहीं हुई हुई। जैसे ही मैं जीरो करूंगा, इस, इस वाले सिग्नल को जीरो करूंगा तो ये चिप एनेबल हो, हो जाएगी। इसी तरह हमने यहाँ पे पड़ी हुई इंफॉर्मेशन को हमेशा अभी इस एग्जांपल में हमने राइट करना है, तो इसलिए मैं राइट वाले सिग्नल को जीरो कर दूंगा।
रीड वाले सिग्नल को 1, यानी हमने रीडिंग नहीं करनी, राइटिंग करनी है। तो ये भी उल्टा चलता है, जीरो के जीरो एनेबल करती है, जीरो का मतलब है वो काम करें और 1 का मतलब है वो काम ना करें। फिर इसी तरीके से अब, अब अगर मैं आपको ये डायग्राम दिखा सकूं तो हमें सबसे पहले ना प्रोग्राम, ये चूंकि प्रोग्रामेबल काउंटर है तो इसकी हमें प्रोग्रामिंग की जरूरत होती है, सेटिंग्स भेजनी होती है। तो सेटिंग्स को हम समझते हैं। 8 बिट की एक सेटिंग बनानी है। अब सबसे पहले वो सेटिंग किसके लिए, तो आप ये जो डी सेवन और सिक्स है, यहाँ पे अगर मैं जीरो जीरो लिखूं तो मतलब है कि यहाँ पे पड़ी हुई ये जो सेटिंग्स मैं बना रहा हूँ ये किसके लिए है, काउंटर 0 के लिए। अगर मैं यहाँ 0 और यहाँ पे 1 लिख दूं तो यहाँ पे ये सेटिंग किसके लिए बना रहा हूँ, काउंटर 1 के लिए। अगर 1 0 लिख दूं तो इसका, इसका मतलब है, इसका मतलब है कि ये सेटिंग किसके लिए है, काउंटर 2 के लिए। यानी ये सेटिंग किसके लिए है, अगर 0 0 लिखूं तो काउंटर 0 के लिए, 0 1 लिखूं तो काउंटर 1 के लिए, 1 0 लिखूं तो काउंटर 2 के लिए सेटिंग है। अब काउंटर 2 को अब देखें, अब काउंटर 2 को हमने किसी काउंटर, काउंटर 0 या 1 या 2 इनको अगर हमने, अ, हम दो, दो तरह के नंबर से डिवाइड कर सकते हैं, एक हेक्सा नंबर से, एक BCD नंबर से, यानी एक बाइनरी जो 16 बिट का नंबर होता है, बाइनरी नंबर हो सकता है या वो BCD नंबर हो सकता है। तो हम, हम ये पहले डिसाइड करेंगे या पहले बताएंगे कि, अ, हम पहले बताएंगे कि ये नंबर जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं ये BCD नंबर है या बाइनरी नंबर है। तो अगर हम ये वाली डी जीरो पिन के ऊपर 0 रखेंगे तो इसका मतलब है मैं जिस नंबर से डिवाइड करूंगा वो एक बाइनरी नंबर है। अगर मैं उसको 1 से डिवाइड करूंगा, 1 रखूंगा तो इसका मतलब है कि मैं जो, जो अपना काउंटर है उसको एक BCD नंबर से डिवाइड कर रहा हूं। अब हमारे पास ना कुछ मोड्स हैं, आउटपुट के कुछ मोड्स हैं, यानी जो हमारी इनपुट फ्रीक्वेंसी है उसके वो कन्वर्ट होके एक आउटपुट जनरेट, जनरेट होती है वो किस तरह की होनी चाहिए, तो उसकी डिफरेंट टाइप्स हैं। वन शूट, अ, हम, हम बेसिकली एक स्क्वायर वेव जनरेट करना चाहते हैं, तो हम अपनी एग्जांपल के अंदर मोड 3 चूज करेंगे। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं उसमें मोड 3 यानी यहाँ पे 0 1 1 लिखूंगा, यानी मैं बता रहा हूं कि मेरी जो आउटपुट, अ, जो करंट है वो स्क्वायर वेव्स की फॉर्म में होगा। और उसके बाद यहाँ पे ये जो दो पिन है ये बताती हैं कि आप एक बाइट का डेटा देना चाहते हो या दो बाइट्स का देना चाहते हो। मतलब मैं बेसिकली अपने काउंटर को ना दो बाइट्स देता हूँ, डेटा की दो बाइट्स। अगर मैं यहाँ पे इस जगह पे 0 1 चूज करता हूँ तो इसका मतलब है लीस्ट सिग्निफिकेंट बाइट, मेरे डेटा को लीस्ट सिग्निफिकेंट बाइट से डिवाइड कर दो। 12 और 14, अगर मैं अगर मैं यहाँ पे चूज करता हूँ, इस जगह पे मैं चूज करता हूँ 0 1, अगर मैं इस जगह पे 0 1 चूज करता हूँ तो इसका मतलब है लीस्ट सिग्निफिकेंट बाइट। अगर मैं यहाँ पे 1 0 चूज करता हूँ, तो 1 0 चूज करता हूँ तो इसका मतलब है मेरी मोस्ट सिग्निफिकेंट बाइट, यानी मेरे अगर मैं लीस्ट सिग्निफिकेंट बाइट यूज करता हूँ तो मेरा काउंटर 14 से डिवाइड होगा। अगर मैं लीस्ट सिग्निफिकेंट मोस्ट सिग्निफिकेंट की बात करता हूँ तो मेरा काउंटर 12 से डिवाइड होगा। और अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 1 1 1 और 1, तो इसका मतलब है मेरा काउंटर, मेरा काउंटर किससे डिवाइड होगा, 1214 से, ठीक है ना, या 1214 से, यानी पूरी वैल्यू से डिवाइड होगा। तो इसको हम चला के देखते हैं तो फिर इंशाल्लाह आपको समझ में आएगी बात। तो हम सबसे पहले इसको यहाँ से प्ले कर लेते हैं। प्ले कर लिया। अभी हमने सबसे पहले सेटिंग्स भेजनी है। सेटिंग किसके लिए करनी है? हमने काउंटर जीरो के लिए, काउंटर जीरो के लिए, तो इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जीरो जीरो, यानी ये सेटिंग, ये सेटिंग किसके लिए है, काउंटर जीरो के लिए। अब काउंटर जीरो की को, को मैंने डिवाइड करना है कौन से नंबर से, BCD नंबर से, तो इसलिए मैंने इसको 1 कर दिया। अब इसके आउटपुट जो जनरेट होगी वो किस मोड में होगी, स्क्वायर वेव जनरेट होनी है मोड 3, तो इसलिए मैंने 1 1 0 1 1 चूज किया। और इसके बाद ये, ये 0 1 इस बात को शो कर रहा है, ये 0 1 इस बात को शो कर रहा है, 0 1 ये इस बात को शो कर रहा है कि मैं लीस्ट सिग्निफिकेंट बाइट, यानी मैं जो बाइट्स जो मैं इसको डिवाइड करने के लिए डेटा दूंगा उसमें जो पहली वाली बाइट दूंगा उससे डिवाइड कर दे, यानी एक ही बाइट अगर मैं देता हूं तो उसी बाइट से इसको काउंटर को डिवाइड करना है। तो अब ये मैंने सेटिंग्स कर दी, इस जीरो का मतलब है राइट करना है। अब ये वाली सेटिंग्स भेजनी कहाँ पे है, तो ये सेटिंग्स या कंट्रोल जो होता है हमेशा कंट्रोल रजिस्टर पे भेजना होता है, तो उसका एड्रेस है 1 1। ये 1 1 का मतलब है कि ये वाला डेटा या ये वाली सेटिंग्स किधर चले जाएं, कंट्रोल के ऊपर। तो क्या ये चले गई हैं? नहीं गई। इसलिए नहीं गई क्योंकि मैंने अभी इस चिप, इस चिप को सिलेक्ट नहीं किया। तो कैसे करेंगे, ये 1 से 0 सिग्नल करें, दोबारा 1 करें, तो आप देख सकते हो काउंटर 0 के ऊपर सेटिंग्स पहुंच गई हैं। अभी ये ब्लिंक श्लिंक अभी ये कुछ नहीं कर रहा, अभी हमने इसको डिवाइड नहीं किया, अभी सिर्फ सेटिंग्स पहुंची हैं। इसी तरह से अगर हम अब, अब मैं इस काउंटर जीरो को, काउंटर जीरो को एक वैल्यू दूंगा जिसकी मदद से वो अपने आप को डिवाइड करेगा। वो वैल्यू है 50 BCD नंबर। मैं एक BCD नंबर देना चाहता हूं तो 50 है, वो 50 है। 50 हेक्स, अ, 50 BCD नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट करें तो वो बनता है 0 1 0 1 0 0 0। अब चूंकि ये मेरे पास डेटा है और इसको हमें कौन से, कौन से काउंटर को देना है, हमने काउंटर 0 को देना है, तो यहां से मैं चूज करूंगा 0 0, यानी इस डेटा को राइट कर दो, राइट कर दो 0 0 वाले काउंटर पे। क्या ये हो गया? नहीं हुआ, क्योंकि मैंने अभी चिप सेलेक्ट नहीं की। तो जैसे ही मैं ये चिप सेलेक्ट करूंगा तो आप देख सकते हो कि ये मेरी, यानी इसको मैंने 50 दिया, इनपुट क्या जा रही है, 100 हर्ट्ज, इसको 50 से डिवाइड किया तो आप देख सकते हो आपकी एलईडी ब्लिंक करना शुरू हो गई, यानी 100 हेक्स इनपुट में जा रही है और बाहर कितनी हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी निकल रही है, 2 हर्ट्ज की। हम इसको मजीद आगे सीखते हैं। इसको यहाँ मैं स्टॉप कर लेता हूँ, एक और एलईडी ले लेते हैं और एक और ले लेते हैं। अ, इस एलईडी, इस एलईडी को भी हम ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देते हैं और इसका भी एक टर्मिनल, अ, ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देते हैं। इसकी आउटपुट 2 की आउटपुट और ये 3 की आउटपुट सेम जो हमारे पास फ्रीक्वेंसी है वो हम क्लॉक 1 को भी दे देते हैं और वही, वही फ्रीक्वेंसी जो है हम क्लॉक 2 को भी देते हैं। हमें आपको पता है कि इन इसको इनेबल करने के लिए <coughs> सॉरी, इसको इनेबल करने के लिए हमारे पास गेट को यानी गेट 1 को भी एक सिग्नल 1 देना है, वो हम 1 दे देते हैं, और इसको भी इनेबल करने के लिए सिग्नल 1 देना है, वो भी मैंने इसको करंट दे दिया। अब जरा हम इसको चला के देखते हैं। तो सबसे पहले आपको पता है सेटिंग्स करनी है, तो सेटिंग्स दोबारा करें। इस 1 का मतलब है कि मैं काउंटर को BCD number से डिवाइड करूंगा। 1 1 0 1 1 इसका मतलब है मोड 3, मोड 3 का मतलब है काउंटर से स्क्वायर वेव जनरेट होंगी। 0 1 का मतलब है कि लीस्ट सिग्निफिकेंट बाइट से आपने डिवाइड करना है। और यहां पर अब ये सेटिंग्स, ये सेटिंग्स हैं, चूंकि ये सेटिंग्स हैं तो ये, ये सेटिंग्स किसके लिए हैं, काउंटर 0 0 0 0 का मतलब है कि 0 0 का मतलब है इस काउंटर के लिए सेटिंग्स हैं। अब इनको भेजना किधर है वो एड्रेस यहाँ पे लिखें। सेटिंग्स को काउंटर्स के ऊपर नहीं भेजते, सेटिंग्स को कंट्रोल के ऊपर भेजते हैं। तो कंट्रोल का एड्रेस है 1 1, इसको भेजना है तो यहाँ से 1 से 0 करें और दोबारा 1, तो देखो ये पहली हमारा जो काउंटर है इसको सिग्नल चला गया। अब यही सेटिंग्स हमने काउंटर 2 को भेजनी है, तो यहाँ सिर्फ एड्रेस बदलें तो दोबारा से उसकी सेटिंग्स भी आ गई। और यही सेटिंग्स मैंने काउंटर 2 को भी भेजनी है, तो यहाँ पे सिर्फ एड्रेस चेंज करें कि ये सेटिंग्स को हमेशा कंट्रोल पे भेजना है, तो ये एड्रेस कंट्रोल का है, ये 0 शो कर रहा है कि ये सेटिंग किसके लिए, ये काउंटर 2 के लिए। तो जैसे ही आप 1 से 0 करेंगे तो यहाँ पे भी सेटिंग्स पहुंच गई। लेकिन ये तीनों आप देख सकते हो कि अभी इसमें कोई ब्लिंक श्लिंक नहीं कर रहा, क्योंकि अभी हमने काउंटर 0 को, काउंटर 1 को, 2 को किसी चीज से डिवाइड ही नहीं किया। अभी इसके अंदर 100 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी जा रही है, उसको डिवाइड करेंगे तो फिर आउटपुट से बाहर निकलेगी। तो अब जरा मुझे बताएं, मैं पहले, पहले काउंटर 0 को, काउंटर 0 को 50 से डिवाइड करता हूँ, 50 BCD number से, तो वो 50 BCD number अभी हमने कुछ देर पहले लिखा था, वो ये था। तो 50 BCD number, इस नंबर को कहाँ देना है, काउंटर 0 पे पहुंचाना है, तो यहाँ पे 0 0 एड्रेस, इसको चिप सेलेक्ट करें तो आप देख रहे हो कि ये हमारा एक सेकंड में दो दफा ब्लिंक कर रहा है। अब जो काउंटर 2 है इसको मैं 10 हर्ट्ज से डिवाइड करता हूँ, तो टेन, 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 10 से डिवाइड करता हूँ तो 10 BCD कैसे लिखते हैं, 1 0 0 1, यानी 1 0, अ, BCD को बाइनरी में कन्वर्ट करूँ तो 0 0 0 1 0 0 0 होता है। अब इसको पहुंचाना है, इसको हमने राइट करना है काउंटर 1 के ऊपर, तो यहाँ पे 0 1 एड्रेस लिखा काउंटर 1 का, चिप सिलेक्ट करें तो आप, अ, देख सकते हैं कि ये यहाँ पे ब्लिंक कर रहा है, लेकिन अभी एलईडी यहाँ पे एक छोटा सा एक मसला है, इसको हम ये वायर उठा देते हैं इसकी, इसको अलग से एक ग्राउंड, इसका अलग, इसका अलग अगर हम बना दें इस तरह से। अब द-, दोबारा हमें ये काम करना पड़ेगा, जल्दी से हम क्विकली कर लेते हैं। और ये ज़ीरो ज़ीरो की सेटिंग्स हैं, इसको पहला सेट हो गया। इसी तरह हमने 1 की 1 को सेट किया और 2 काउंटर को सेट किया। पहले को हमने 50 से डिवाइड करना है, तो 1 0 1 0 0 0, ये 0 काउंटर 0 को 0 को वैल्यू देनी है, ये दिया तो ये एक सेकंड में दो दफा ब्लिंक कर रही। दूसरे को हमने 10 से डिवाइड करना है, तो 10 फ्रीक्वेंसी होती है 10, 10 BCD, 100 को 10, 10 से डिवाइड करना है, तो वो 0 0 1, 1 0 0 0, ये BCD number को हमने 10 BCD को हमने बाइनरी में कन्वर्ट किया और इसको हमने पहुंचाना है 0 1 के ऊपर, ठीक है, यानी काउंटर 1 के ऊपर इसको हमने पहुंचाना है। तो जैसे ही मैंने पहुंचाया तो ये अब, अब हमारी एलसीडी जो है वो वर्किंग कर रही है। यानी हंड्रेड हंड्रेड हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी थी, काउंटर 0 से वो 2 हर्ट्ज की बन के निकल रही है, काउंटर 1 से वो 10 हर्ट्ज की बन के निकल रही है। इसी तरह से अगर हम, अ, इसको, अ, इसको हम, अ, डिवाइड कर देते हैं 25 से, 25 हर्ट्ज से काउंटर 2 को, तो यहाँ पे हम 2 बनाएंगे, 2, और ये बन गया 50101, और इसको हम भेज देते हैं काउंटर 2 के ऊपर। तो, अ, राइट करना है ये सिग्नल, तो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये देखें तीनों फ्रीक्वेंसीज देखें डिफरेंट है, तीनों फ्रीक्वेंसीज डिफरेंट है। 100 हर्ट्ज अंदर जा रही है, काउंटर 0 से वो 2 हर्ट्ज की बन के बाहर आ रही है, काउंटर 1 से वो 10 हर्ट्ज की बन के बाहर आ रही है, और काउंटर, अ, 2 से वो 4 हर्ट्ज की बन के बाहर आ रही है। तो यहां तक हम आज का लेक्चर रखते हैं। बहुत शुक्रिया।